नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है करण और आप मेरे साथ देख रहे हो PLASTOTECH the world of plastics. तो दोस्तों, जैसा कि पिछली वीडियो से मैंने आपको कुछ ओपन मशीन दिखाई, कुछ नेकेड मशीन जो कि खुली हुई मशीन थी, उन मशीनों में मैंने समझाया कि इंजेक्शन यूनिट क्या होता है, रियर यूनिट क्या होती है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको दिखाई। तो आज जो मैंने डिसाइड किया, जो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, महत्वपूर्ण चीज़ कह सकते हो आप, जिसको दिखाने की मैं कोशिश करूंगा आज। आज मैं आपको पीएलसी, पीएलसी जो कि उसकी, उसका फुल फॉर्म होता है प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोल। अगर इंग्लिश में बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोल। इस चीज़ को हम क्या कहते हैं कि ब्रेन ऑफ द मशीन, मतलब मशीन का दिमाग के लिए, जैसे दिमाग जो होता है आपका वो सारी चीज़ें जो है आ, करता है, उसी तरीके से ये मशीन का दिमाग होता है जिसमें सारे फंक्शन वर्क करते हैं। तो ये वीडियोस जो है जो BEGINERS के लिए है, जैसे कि आप कॉलेज से निकले हो, पास आउट हो, पीएलसी के बारे में जानना चाहते हो या ऑपरेटर वगैरह हो स्टार्टिंग में, तो आप लोगों को बहुत मदद मिलेगी इस वीडियो से और यकीन मानिए काफ़ी चीज़ें सीख पाओगे। तो ये जो वीडियो है ये हम फ्यूटेक INJECTION MOLDING MACHINE पे बना रहे हैं। Futek injection molding machine one of the best machines India में जो है चलने वाली सबसे अच्छी मशीनों में से आती है। फ्यूटेक जो है इंडियन मैन्युफैक्चरर्स में वो नंबर वन है और उन्हीं की मशीन पे ये मौका मिला और ये अपॉर्चुनिटी है कि मैं आपको सिखा सकूं। तो मैं इस वीडियो से आपको कुछ सिखाने की कोशिश करता हूं। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं पीएलसी की ओर और सीखते हैं क्या-क्या चीज़ें हैं हमारी पीएलसी में। तो आप देख सकते हैं ये जो एरिया है ये है हमारा पीएलसी, इसी को हम कहते हैं पीएलसी, जिसको नाम दिया हमने प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोलर। तो यही जो है ये दिमाग है आपकी मशीन का, यहीं से आप सारी चीज़ें मशीन की कमांडिंग वगैरह क्या चीज़ें हैं ये सब कुछ आप सेट कर पाओगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं कुछ बेसिक फंक्शन से कि किस तरीके से आप जो है वो इस मशीन को वर्क कर सकते हैं, चालू कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम जानने की कोशिश करते हैं इस पीएलसी पे कि आसान तरीके से मैं समझाऊंगा, जितनी आसान भाषा का इस्तेमाल करूंगा, टेक्निकल और नॉन टेक्निकल दोनों भाषाओं का इस्तेमाल करूंगा ताकि आपको बेहतर समझ में आए, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो, जिस पर्पज़ के लिए मेन वीडियो बनाई गई है। तो चलिए शुरू करते हैं, अपने आते हैं पीएलसी की तरफ। तो आप देख पा रहे हो इस तरीके कुछ इस प्रकार की होती है हमारी पीएलसी। तो ये जो है ये फ्यूटेक INJECTION MOLDING MACHINE की पीएलसी है, बहुत ही आसान तरीके से बनाई गई है, बेहद आसान फंक्शन है जो ऑपरेटर फ्रेंडली है कि आप BEGINERS हो या शुरुआत कर रहे हो तो आप बेहद आसान तरीके से इसको शुरू कर सकते हो। चलिए शुरुआत करते हैं पीएलसी की। तो इस पे कुछ बटन्स हैं, चलिए उन बटन्स के बारे में आपको बता देता हूं मैं कि जो बटन्स हैं वो क्या हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पे देखिए कि जैसे कि ये बटन्स हैं, फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो है ये मोटर की बटन है। तो ये जो मोटर की बटन है इससे क्या होता है आप देख सकते हैं मोटर का सिंबल भी बना हुआ है। यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको एक जो है मोटर का सिंबल भी मिल जाएगा। यहाँ पे मोटर भी लिखा हुआ है, बहुत आसान, इस, इसीलिए मैं कहता हूँ कि बेहद आसान बनाई गई है। इंडियन ऑपरेटर्स जो अपने यहाँ हिंदुस्तान में है उनके लिए बेहद आसान रहेगी। तो मोटर क्या फंक्शन करती है, ये जो मोटर है इस मोटर से हमें क्या फंक्शन मिलता है, तो इस बटन को जैसे ही हम प्रेस करते हैं तो हमारी मशीन का जो मोटर है वर्क ऑन हो जाता है। एक तरीके से कह लीजिए आपकी मशीन जो है वो चालू हो जाती, ऑन हो जाती। तो इस मोटर को ऑन करने के लिए सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि आपका जो डोर है ये बंद होना चाहिए और सेफ्टी डोर जो है वो भी बंद होना चाहिए। चलिए इस ये जो सेफ्टी डोर है पहले इसको बंद करते हैं और साथ साथ में इसका रियर डोर भी बंद होना चाहिए। तो आप देख देख सकते हैं आप, इसको हमने बंद कर दिया। अब हम मोटर की अगर बटन को प्रेस करते हैं, यहाँ पे आप देख पाएंगे, तो जैसे ही हमने इस बटन को दबाया, बैक सेफ्टी गेट आप यहाँ पे देख सकते हैं, एक अलार्म अभी आ रहा है, बैक सेफ्टी गेट ओपन। अभी बैक सेफ्टी गेट बंद नहीं है तो इसको बंद करते हैं हम बैक सेफ्टी गेट को। तो दोस्तों देखिए ये रियर सेफ्टी गेट होता है, रियर मतलब पीछे का गेट। तो ये गेट खुला हुआ था, इसको हम इस तरह से बंद कर देंगे और ये बंद हो जाएगा। गेट जो है हमारा वो बंद हो जाएगा, तभी हमारी मोटर जो है वो हम ऑन कर पाएंगे। तो हमने बंद कर दिया, बेसिक स्टेप था। चलिए अब धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या है, कैसे वापस फंक्शन करेंगे हम। तो वापस हम मशीन की तरफ आते हैं, अपनी पीएलसी की तरफ आते हैं और जानते हैं कि क्या है, कैसे ये वर्क करेगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे जो है बाकायदा आपको दिख रहा है। अब हम अगर मोटर की बटन को प्रेस करेंगे, वापस में आया, यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये मोटर की बटन वापस में दिखा रहा हूँ। इसको जैसे ही हमने प्रेस किया तो क्या हुआ, आप देखिए ब्लिंकिंग के साथ मोटर जो है हमारा ऑन हो गया। ये बटन से हमारी मोटर जो है वो चालू हो गई। यहाँ पे आपको ईजिली स्टेप में दिख गया। अब देखिए इसको हम इस तरीके से बंद कर सकते हैं। अब वापस हमने मोटर को बंद कर दिया क्योंकि मशीन खड़ी हुई है, हमें उसकी ज़रूरत नहीं थी। अब बात करते हैं नेक्स्ट बटन जो है हमारी, वो है हीटर की बटन। तो हीटर क्या होता है, हीटर क्या करता है, हीटर आपका जो बैरल होता है, बैरल मतलब कि जिसके अंदर आपका स्क्रू लगा होता है, स्क्रू को वो क्या करता है, जहां पे मटेरियल हॉपर से, हॉपर जहां पे मटेरियल स्टोर करते हैं, हॉपर से जब स्क्रू में जाता है तो क्या होता है, उस मटेरियल को गर्म करने के लिए उस तो एक बैरल होता है सिलेंडर शेप में, उस स्क्रू के कवर को हम बैरल कहते हैं, जिसको जिसके अंदर स्क्रू हमारा रोटेट करता, उस वो कवर्ड होता उसको हम बैरल कहते हैं। और वो बैरल जो है उस पर हीटर लगे होते हैं और वो हीटर जो गर्म करते हैं, जब हीटर जो उस बैरल को गर्म करते हैं तो अंदर जो आपका जो ये दाना होता है प्लास्टिक का, जो पैलेट्स होते हैं, ये क्या होता है, ये भी पिघलने लगता है और ये हमारा लिक्विड फॉर्म में आता है, जिसकी वजह से हम मोल्ड के अंदर इंजेक्ट कर पाते हैं। तो ये हीटर है, देखिए ऑन है। अगर आप यहाँ देख सकते हैं ये बटन जो है ये चालू है, इसलिए हीटर का कनेक्शन ऑन है। इसको बंद कर देंगे तो ये बंद हो जाएगी, बटन यहाँ पे बंद हो गई। दोबारा प्रेस करेंगे तो फिर से हीटर हमारा ऑन हो गया।
आप देख सकते हैं काफ़ी आसानी से आपको दिख गया। अब जो बात करते हैं, ये यहाँ पे दो बटनें दी गई, S1, S2। अब S1, S2 का मतलब होता है ये स्पेयर्स की बटन है, मतलब कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ इसमें जोड़ना चाहते हो, जैसे आप न्यूमेटिक एजेक्टर जोड़ना चाहते हो इस पे, या जो भी अलग स्पेयर पार्ट मोड से रिलेटेड जोड़ना चाहते हो, आप यहाँ पे उसको स्पेयर बटन से जोड़ सकते हो। अब यहाँ पे एक बटन आपको दिखेगी, मोल्ड ADJ करके लिखा है, मतलब होता है मोल्ड एडजस्टमेंट, या जो है ये सेटिंग मोड आप कह लीजिए। इस बटन से आप क्या एक्टिवेट करते हो, आपकी सेटिंग मोड एक्टिवेट हो जाती है। आपकी मशीन में जो सेटिंग मोड होती है वो एक्टिवेट हो जाएगी कि आपकी मशीन जो है सेटिंग मोड पे चलेगी। मतलब एक पर्टिकुलर सेटिंग इसमें सेट किया जाता है कंपनी द्वारा, जिसके आपकी मशीन जो है वो धीरे-धीरे जो है, जैसे आप मोल्ड को लगा रहे हो, लॉक कर रहे हो, तो वो आपका जो मूविंग प्लेट होगा वो धीरे-धीरे ग्रेजुअली आएगा, जिससे क्या होता है आपके मोल्ड पे झटका नहीं लगेगा और आप जो है आसानी से मोल्ड लोड वगैरह कर पाओगे। या कोई भी ऐसा फंक्शन आप करना चाहो तो आप हमेशा ध्यान रखिए इसी मोड जो कि सेटिंग मोड है, तो इस मशीन पे ये मोल्ड ADJ करके लिखा होगा और यहाँ पे जो है ये इसी को हम सेटिंग मोड कहते हैं। अब बात करते हैं मैनुअल मोड की। यहाँ देखिए आप ध्यान से, यहाँ पे एक हाथ बना हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे हाथ बना हुआ है। तो हाथ मतलब कि कोई भी चीज़ आप मैनुअली करना चाहते हो तो आप इस हैंड मोड के द्वारा कर सकते हो, काफ़ी आसान चीज़ है। तो मैनुअल मोड में क्या होता है कि समटाइम जैसे आप मोल्ड वगैरह ओपन करोगे तो जो मैनुअल सेटिंग यहाँ पे फीड होगी तो उसी स्पीड में ये चलेगी। तो इसीलिए जब ज़्यादातर हमें जब एग्जैक्ट मोल्ड पोजीशन वगैरह नहीं पता होती तो हम क्या करते हैं, इसीलिए हम सेटिंग मोड का इस्तेमाल करते हैं कंपैरिजन टू मैनुअल मोड के। मैनुअल मोड में आप जैसे पर्जिंग वगैरह कर सकते हैं, इंजेक्शन वगैरह, तो ये सारी चीज़ें आप मैनुअल मोड पे कर पाते हैं। अब बात करते हैं दो अलग-अलग मोड्स की, जैसे कि एक है सेमी ऑटो मोड, आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ पे आप बाकायदा देख सकते हो कि यहाँ सेमी ऑटो लिखा है और यहाँ पे ऑटो लिखा है। यहाँ पे लिखा है दो अलग-अलग मोड्स हो गए, सेमी ऑटो और ऑटो। इसका मतलब क्या होता है, सेमी ऑटो मतलब क्या होता है? सेमी ऑटो मतलब होता है कि आपकी मशीन सेमी ऑटोमेटिकली चल रही है, मतलब कि आप जो है मशीन चला रहे हो, साथ साथ में खुद से ही प्रोडक्ट निकालना चाहते हो या ऑपरेटर प्रोडक्ट निकाल रहा है, तो इसका मतलब सेमी चले। आप यहाँ से अपना प्रोडक्ट बाहर कर लिए और वापस गेट बंद किए तो आपके साइकिल स्टार्ट हुआ। तो ये होता सेमी ऑटो मशीन्स का, सेमी ऑटो मोड का फंक्शन। अब बात करते हैं फुल्ली ऑटो फंक्शन जो था, तो फुल्ली ऑटो फंक्शन में क्या होता है कि आपकी मशीन जो है वो इस तरह से गेट बंद है आपका और मशीन जो है वो कंटिन्यूअसली चलते जा रही है और आपका जो प्रोडक्ट है वो यहाँ से एजेक्ट होके बाहर आ रहा है, तो यहाँ से एजेक्ट होके वो बाहर आ जाएगा। तो इसी मोड को हम कहते हैं फुल्ली ऑटो मोड। अब बात करते हैं कुछ और अच्छी सेटिंग्स की, जैसे कि यहाँ पे आप देखिए इंजेक्शन, यहाँ पे लिखा हुआ है इंजेक्शन। यहाँ पे देखिए आप फिगर में आप देखिए, ध्यान दीजिए तो इसका एरो जो है आगे की तरफ है, मतलब इंजेक्शन कर रहा है। तो आइए समझाता हूं मैं कि कैसे।
इंजेक्शन मतलब होता है कि इस बटन को दबाने से क्या होगा कि आप इंजेक्शन करा सकते हो। आपका जो जो मटेरियल है, जो पिघला हुआ दाना था, जो आपके बैरल के अंदर, स्क्रू के अंदर है, जो मैंने कहा था बैरल के अंदर है, तो स्क्रू द्वारा आप उसको इंजेक्ट करा सकते हो, बाहर कर सकते हो। तो वो कैसे कर सकते हो, वो इस बटन को आप प्रेस करोगे तो जो मटेरियल बैरल में होगा वो नोजल के द्वारा बाहर आ जाएगा। नोजल के मदद से वो उसको हम बाहर कर सकते हैं। उसको आप मोल्ड के अंदर भी इंजेक्ट करा सकते हो या ऐसे भी बाहर पर्ज वगैरह करा सकते हो। अब बात करते हैं दूसरा जो है वो है हमारा सक बैक। सक बैक आप देख सकते हो, आपको बटन दिख रहा होगा। इसमें एरो आप देखिए, एरो जो है वो पीछे की तरफ है, मतलब बैकवर्ड डायरेक्शन में आपको दिख रहा है। बकायदा यहाँ पे लिखा हुआ है सक बैक और एरो भी है जो वो पीछे की तरफ आपको दिख रहा है। तो सक बैक का दोस्तों फंक्शन क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है सक बैक का। इसके बारे में और डिटेल में हम समझेंगे आगे वीडियोज में, लेकिन यहाँ पे मैं आपको समझा देता हूँ थोड़े से कि सक बैक क्या होता है। सक बैक में क्या होता है कि आपका स्क्रू जो है वो थोड़ा सा मटेरियल को सक करता है, जैसे नोजल टिप वगैरह या आगे जो मटेरियल आपका फंसा होता है उसको सक कर लेता है। क्या होता है, कुछ मटेरियल्स जो ऐसे होते हैं जिसमें जिनकी डेंसिटी कम होती है और जिनका जो है विस्कोसिटी भी कम है और फ्लो रेट ज़्यादा है, जैसे कि आपका पीपी वगैरह है, पॉलीप्रोपिलीन है, तो उसमें क्या होता है, ड्रूलिंग होता रहता है। ड्रूलिंग मतलब क्या होता है, आसान भाषा में समझाता हूँ, किसी चीज़ को लगातार बहना, मतलब मटेरियल जो है आपका नोजल टिप से लगातार बह रहा है, बाहर की तरफ बह रहा है, तो वो हो गया आपका ड्रूलिंग। तो सक बैक क्या करता है, उस ड्रूलिंग को रोक लेता है, मतलब वापस मटेरियल को खींच लेता है, तो आपकी ड्रूलिंग रुक जाती, मटेरियल का वेस्टेज बच जाता है। अब बात करते हैं, यहाँ पे आप देखेंगे बटन्स हैं, जैसे चार्ज बटन, जैसे यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ जो है ये चार्ज बटन है। तो चार्ज बटन और चार्ज बटन में क्या होता है, चार्जिंग लेता है। अब चार्जिंग मतलब क्या होता है ये भी समझ लेते हैं। इसको एक और शब्द कहते हैं अंग्रेजी में, इंग्लिश में, जिसको रिफिल कहते हैं। जैसे रिफिल मतलब होता है किसी चीज को वापस फिल करना। जैसे कि आप, आपकी पेन में जैसे इंक खत्म हो जाती थी पहले के पेनों में, तो आप रिफिल करते थे। उसी तरीके से हम यहाँ पे रिफिल करते हैं। रिफिल में क्या होगा कि जो मटेरियल है, एक बार आपने इसको इंजेक्ट करा दिया, मोल्ड के अंदर चला गया, तो वापस जो है उस बैरल में मटेरियल चाहिए, जो पिघला हुआ मटेरियल आपको चाहिए, मेल्टेड प्लास्टिक चाहिए आपको, तो जो तो मेल्टेड प्लास्टिक दाना क्या होता है, इस चार्जिंग बटन के द्वारा आप उसको वहाँ से आप अपने हॉपर से आप बैरल में ले आएंगे और उसको आप वापस इस, इस बटन की मदद से चार्ज कर सकते हैं, वापस उसको पिघला सकते हैं। अब बात करते हैं ऑटो पर्ज की। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट फंक्शन है, जैसे कि आप देख रहे हो ऑटो पर्ज, यहाँ पे आपको लिखा मिलेगा ऑटो पर्ज। तो जानते हैं ऑटो पर्ज में क्या होता है। ऑटो पर्ज जो है बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है। तो ऑटो पर्ज के अंदर क्या होता है कि ऑटोमेटिकली आप जो है अपने नोजल से मटेरियल को बाहर निकाल देते हो। तो ये क्यों करते हैं, ये पर्जिंग आखिर किया क्यों जाता है, ये होता क्या है। पर्जिंग में क्या होता है, जैसे कभी-कभी आप जैसे एक मटेरियल चला रहे हो, अब आपको दूसरा मटेरियल चलाना है। जैसे आप कोई पीपी चला रहे हो, अब आपको जैसे पॉलीप्रोपिलीन का अभी तक चला रहे थे, अब आपको पॉलीकार्बोनेट चलाना है। तो आप क्या करोगे कि आप चाहोगे कि आपकी बैरल से सारा मटेरियल जो है वो बाहर निकल जाए पीपी का, क्योंकि अब हमको पीसी उसमें लेके आना ताकि कोई मिक्सचर ना हो, कोई आपका प्रोडक्ट खराब ना हो, गड़बड़ी ना हो। तो इसके लिए हम पर्ज करते हैं। पर्ज, ऑटो पर्ज में क्या होगा, या तो आपका जितना भी मटेरियल होगा उस बैरल के अंदर उसको आप बाहर निकाल दोगे और आपका बैरल साफ हो जाएगा, तो पीसी ही उस पर पॉलीकार्बोनेट जैसा मैंने बताया तो रन करेगा। अब बात करते हैं दो अलग फंक्शंस की। जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे, यहाँ पे फंक्शन है आपका नोजल एडीवी करके है और नोजल आरईटी करके है। इसको समझाता हूं मैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए नोजल एडीवी मतलब क्या है, नोजल एडीवी मतलब है नोजल एडवांस और नोजल रिट्रैक्ट। आप एरो देखिए नोजल एडवांस में आगे की तरफ बना, एडवांस मतलब होता है कि आपका जो नोजल का पूरा सेक्शन होगा ये आगे की तरफ जाएगा, जैसे जिधर आपका पूरा यूनिट होता है वो आगे की तरफ जाएगा, और नोजल रिट्रैक्ट जो होता है वो यूनिट जो है वो पीछे की तरफ आएगा। तो इसका मतलब क्या होता है कि नोजल एडवांस में क्या होगा कि सारी चीज़ें जो हैं नोजल एडवांस स्टेज पे जो है आप इस बटन को प्रेस करके क्या कर सकते हो, इस बटन को प्रेस करके आप जो है इस सेक्शन को पूरे जो इंजेक्शन यूनिट का सेक्शन है इसको आप आगे की तरफ ले जा सकते हो। वहीं पे रिट्रैक्ट मतलब होता है कि किसी चीज़ को पीछे की तरफ ले जाना। तो जैसा कि आपका नोजल रिट्रैक्ट लिखा है तो आप इस पूरी यूनिट को जो है इसको पीछे की तरफ थोड़ा सा खिसका सकते हो जो मोल्ड से अटैच होगा। अब समझते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट फंक्शन, चलते हैं समझते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे लिखा है core in one core out one. यहाँ पे आप देखेंगे तो बारीकी से अगर आप देखेंगे इस फिगर को तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि ये अंदर की तरफ है, इन है मतलब इन का मतलब है तो इन है तो ये अंदर की तरफ है, आउट है तो आप देख सकते हैं कोर आउट की तरफ है। वैसे ही कोर टू इन और कोर टू आउट, वैसे ही core three in core three out, core four in core four out. तो आप समझते हैं कि इसका मतलब क्या होगा कि ये जो कोर वन इन और कोर वन आउट है, इसमें क्या होता है कि कोर वन इन में जैसे यहाँ पे हमने ये बटन दबाया तो इससे क्या होगा, इससे इससे बहुत ही आसान है कि इसमें आपका कोर जो है वो अंदर की तरफ को जाएगा। अब सीक्वेंस जो है वो सेट करना है, वो आगे हम फर्दर दिखाएंगे कि किस तरीके से करते हैं। तो इसमें जो कोर है आपका वो अंदर की तरफ जाएगा मोल्ड में और कोर आउट फंक्शन में बाहर की तरफ आएगा। तो इसमें बेसिकली हमने चार दे रखे हैं, आपको चार कोर आप इस पर लगा पाओगे। अब जैसे कि बात करते हैं यहाँ पे, तो आप देखिए यहाँ पे कुछ अलग बटन्स हैं, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं लुब्रिकेशन दिखा हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे लुब्रिकेशन। तो लुब्रिकेशन मतलब क्या होगा कि लुब्रिकेशन में आपका जो मशीन है वो ऑटोमेटिकली लुब्रिकेट करता रहता है, लेकिन जब कभी आपको मैनुअल लुब्रिकेशन देना है तो आप इस बटन के द्वारा अपनी मशीन पे लुब्रिकेशन दे सकते हैं। अब लुब्रिकेशन में क्या होता है कि ऑयल वगैरह का जो बहाव होता है वो आप इस पे लुब्रिकेट कर सकते हैं, जहां जहां पे ऑयल का जो है बहाव का कनेक्शन होगा। अब बात करते हैं यहाँ पे आप देखेंगे, अब चलिए मोल्ड की तरफ चलते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे आपको लिखा मिलेगा मोल्ड ओपन। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो बना भी हुआ है, यहाँ पे आप सिंबल देखोगे या जो फिगर है वो किस तरह से बना हुआ है, वो बना हुआ है कि ओपन हो रहा है। आपका मोल्ड इस तरीके से खुलता हुआ दिखेगा आपको। यहाँ पे आप देख सकते हैं बाकायदा यहाँ पे मोल्ड ओपन भी लिखा है और आपका जो मोल्ड है वो ओपन भी हो रहा है। और वैसे ही यहाँ पे देखेंगे मोल्ड क्लोज लिखा है और इसका जो इसका जो फिगर बनाया गया है, इसमें सिंबल है वो बंद की तरफ। तो काफ़ी आसान तरीके से आपको दिखाने की कोशिश करी गई है जिससे आप बेहतर समझ पाओ सारी चीज़ें। तो इसमें फिगर भी होता है जिससे फिगर से आप समझ सको, आप पढ़ नहीं पा रहे हो तो आप फिगर से इसको समझ सकते हो बाकायदा। तो समझते हैं मोल्ड ओपन क्या होता है। मोल्ड ओपन में क्या होगा, जैसे ही आप इस बटन को प्रेस करोगे तो क्या होगा कि आपका मोल्ड जो है वो ओपन होगा, खुलेगा। और मोल्ड क्लोज में क्या होगा, जो आपका मोल्ड होगा वो बंद होगा। मोल्ड क्या होगा, वो बंद होने लगेगा आपको जैसे ही आप इस बटन को प्रेस करोगे। अब बात करते हैं एजेक्टर आर ई टी यहाँ पे लिखा हुआ है, इसका मतलब होता है एजेक्टर रिट्रैक्ट। यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है एजेक्टर रिट्रैक्ट, और यहाँ पे लिखा हुआ है एजेक्टर एडीवी, इसका मतलब होता है एजेक्टर एडवांस। अब समझाता हूं मैं एडवांस, जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया एडवांस मतलब क्या होता है और रिट्रैक्ट मतलब क्या होता है। तो बात हो रही एजेक्टर की। एजेक्टर का क्या काम होता है? एजेक्टर का बेसिकली काम होता है आपका जो मोल्ड होता है, मोल्ड के अंदर जो प्रोडक्ट बनता है जो आप तैयार करते हो उसको बाहर निकालना मोल्ड से। तो एजेक्टर रिट्रैक्ट में क्या होता है, सिंपली एजेक्टर रिट्रैक्ट में एजेक्टर आप पीछे की तरफ एकदम जहां से आपका स्टार्टिंग होता है वहां तक एजेक्टर चला जाता है। एजेक्टर एडवांस जब बटन को प्रेस करेंगे, जैसे कि इस बटन को आप प्रेस करेंगे तो आपका एजेक्टर जो है वो आगे की तरफ मूव करेगा, एजेक्टर जो है एडवांस स्टेज पे आ जाएगा, आगे की तरफ बाहर की तरफ निकल के आएगा। अब बात करते हैं, यहाँ पे आप देखेंगे दो अलग-अलग चीजें लिखी हुई हैं, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है ब्लो वन और ब्लो टू। आप देख सकते हैं काफी आसान तरीके से लिखा गया, मैं समझाऊंगा इसको अभी। ब्लो वन और ब्लो टू क्या है, यहाँ पे आप फिगर भी देख सकते हैं, ये ब्लो करता हुआ फिगर है, यहाँ पे देख सकते हैं आप इस जगह पे। तो ब्लोइंग में क्या होता है इसको हम समझते हैं पहले। ब्लो में क्या होता है, कभी-कभी हम कुछ ऐसे मोल्ड्स होते हैं जहां पे हमें एयर के द्वारा हमको प्रोडक्ट को एजेक्ट कराना रहता है, मतलब हम बाहर से हवा देते हैं, एयर को प्रोवाइड कराते हैं और वो एजेक्टर का काम करता है, उससे हम प्रोडक्ट को बाहर निकालते हैं। तो फिर हम इस जो है ब्लोअर, ब्लो वन और ब्लो टू का इस्तेमाल करते हैं। डिपेंड करता है कि हमारा मोल्ड कैसा है। अब बात करते हैं, यहां पे आप आएंगे जो मोल्ड थिक और मोल्ड थिन है। यहां पे आप देख सकते हैं मोल्ड थिक का मतलब समझाता हूं पहले आपको कि मोल्ड थिक क्या है। यहां पे आप देख सकते हैं मोल्ड थिक लिखा हुआ है और ये एरो देखिए, ये ये दो जो फिगर बना हुआ है इसमें इसमें क्या कह रहा है, आपको मोल्ड को इस तरीके से स्ट्रेच कर रहा है। आप देख सकते हैं किस तरीके से, इस तरीके से स्ट्रेच कर रहा है। तो आइए समझते हैं इसका मतलब क्या होता है, मोल्ड थिक मतलब क्या होता है। मोल्ड थिक और मोल्ड थिन में क्या होता है, हम मोस्टली टनेजेस देते हैं। टनेज देने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जब आप मोल्ड को लोड करते हैं अपनी मशीन पे तो इसका इस्तेमाल हम करते हैं। तो इसमें क्या होता है कि मोल्ड थिक में क्या होगा कि मोल्ड थिक में आप जो है वो टनेज को घटाएँगे, मोल्ड को पीछे की तरफ, अपने प्लेट को हम पीछे की तरफ लेके जाते हैं। और मोल्ड थिन में क्या होता है, मोल्ड थिन में हम टनेज को बढ़ाते हैं, टनेज बढ़ेगा और जो हमारी प्लेट होगी वो आगे की तरफ आएगी, मोल्ड को लॉकिंग देने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए ऑटो एडीजे लिखा है, ऑटो एडजस्टमेंट के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑटो एडीजे। तो ऑटो एडजस्टमेंट मोस्टली जो है हम टॉगल की मशीनों में करते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट था, इंपॉर्टेंट टर्म मैंने दिखाने की कोशिश करी, समझाने की कोशिश करी कि ये जो मेन कीज़ हैं इनको मैंने बताया। अब कुछ ऊपर कीज़ रह गई हैं, इनको आइए बता देते हैं कि इसमें क्या-क्या है। काफ़ी आसान चीज़ें हैं ये, इनको मैं यहीं से समझा दूंगा। अब देखिए यहाँ पे क्या है, नंबर्स पड़े हुए हैं, जैसे सेवन एट नाइन करके, वन टू थ्री करके, इस तरह के नंबर हैं, जीरो है, पॉइंट है, सी एल आर है। तो इसको समझते हैं हम क्या होता है। जैसे कि हम, जैसे ये आप जैसे पीएलसी देख रहे हो, ये काफ़ी एडवांस पीएलसी है, तो ये टच स्क्रीन पीएलसी है। जैसे कि आजकल सब टच स्क्रीन का ज़माना है, तो ये पीएलसी भी टच स्क्रीन है, जहां हम टच करते हैं वैसे इस, इसका फंक्शन खुलता चला जाता है। आप देख सकते हैं काफ़ी आसान। तो अब जो है हम बात करेंगे इन बटन्स की, इन बटन्स का क्या इस्तेमाल होता है मोस्टली। तो आप जैसे कि देखिए, जैसे ये मोल्ड पेज हमने खोला है एक सिंपल। अब जो है आप यहाँ पे टच करके भी फीड कर सकते हैं, जैसे हमने यहाँ टच किया, ये नंबर आ गए, आप देख सकते हैं, इसमें हम कुछ भी फीड कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे अगर हमने वापस एक बार दिखाता हूँ, जैसे ये टच स्क्रीन है तो हम इस पे टच करेंगे तो यहाँ पे हम इजीली नंबर फीड कर सकते हैं। अब अगर हमें नंबर यहाँ से फीड करना हो बटन द्वारा तो हम कैसे करेंगे, तो, तो काफ़ी सिंपल है। अगर आप यहाँ पे करें, यहाँ पे ऐसे क्लिक किए और नंबर यहाँ पे डालना चाहते हैं, जैसे 60 हम डालना चाहते हैं तो 6 मैंने दबाया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 6 आ गया। वापस चलते हैं, यहाँ पे देखिए सिक्स और ज़ीरो मैंने प्रेस किया बटन से, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 60 आ गया। तो हम इसको इंटर करेंगे तो वापस यहाँ पे 60 जो है वो हमारा सेट हो गया। तो आप समझ गए होंगे कि काफ़ी मतलब आसान तरीके से इसको तैयार किया गया इस पीएलसी को, तो ताकि ये जो है आपकी यूज़र फ्रेंडली रहे। यूज़र फ्रेंडली मतलब आप आसानी से इसको कर सकें और जो है एकदम आसान तरीके से बनाने की इसको कोशिश करी गई। आइए जानते हैं कुछ बटन्स के बारे में जो रह गई हैं। जैसे कि ये, ये बटन आप देखिए, ये चार इसमें एरोज बने हैं, अप डाउन लेफ्ट राइट और इंटर, मतलब दाएं बाएं करने के लिए ये एरो बनाए गए हैं। जैसे कि ये टच स्क्रीन है तो टच कर लेते हैं, डायरेक्ट हो जाता है, आप देख रहे हैं। लेकिन इन एरो का इस्तेमाल करके भी हम ये जो कर्सर है ना, ये आप देख सकते हैं, ये जो पॉइंट जैसा उंगली जैसा कर्सर है, इसको हम मूव करा सकते हैं। देखिए अब मैं बटन दबाऊंगा नीचे की तरफ तो ये कर्सर जो है ये नीचे की तरफ आएगा, देख सकते हैं आप, ये देखिए नीचे आ गया।
अब जैसे इसको मैं दाहिने साइड लेके चलूँगा, दाहिने वाली बटन दबाऊँगा, राइट साइड वाली, ये देखिए यहाँ पे आ गया, चार्ज पे आ गया। फिर एक बार प्रेस किया मैंने राइट साइड के लिए, इजेक्टर पे आ गया। अब हमको इजेक्टर मेनू में जाना है तो क्या करेंगे, हम इंटर की बटन दबाएंगे। इंटर आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं इंटर की बटन है। तो अगर हम इंटर की बटन ये देख, देख सकते हैं, इंटर की बटन को हम जैसे ही प्रेस करेंगे तो हम उस, उस जो है मेनू में चले जाएंगे। जैसे यहाँ पे देखिए इंटर की बटन हमने प्रेस करी तो हम इजेक्टर पेज, आसान फंक्शन था।
काफ़ी पहुंच गए।
अब जैसे बात करते हैं एफ, एफ एन लिखा हुआ है, इसका मतलब होता है ये फंक्शन की होती है हमारी। इन इस की के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे आगे। अब जैसे ये फोटो की की है, फोटो लिखा हुआ है इस पे, इसका मतलब क्या होता है कि जैसे इसको हम प्रेस करेंगे अंदर से एक फंक्शन होता है, पहले उसमें हम ऑन कर लेते हैं, वो फंक्शन होता है स्क्रीनशॉट का। स्क्रीनशॉट क्या होता है, जैसे आपका ये पेज खुला हुआ है, आपका इजेक्टर पेज खुला हुआ है, इस पेज को आप चाहते हो कि आप पेन ड्राइव में सेव कर लो, या इसी पेज को जो इसकी जो आ, मतलब पोजीशन, प्रेशर, फ्लो, टाइम सारी चीज़ें हैं जो, तो इसको आप सेव करना चाहते हो तो आप इस फोटो बटन द्वारा अंदर से एक फंक्शन ऑन करेंगे हम, वो आगे मैं सिखा दूंगा कैसे करते हैं। उसके बाद फिर आप फोटो बटन दबाओगे और आपका जो इस पेज का डेटा होगा स्क्रीनशॉट साइज सेव हो जाएगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको मिलेगा रीसेट। ये जो आपका फंक्शन है ये है रीसेट का। रीसेट में क्या होता है, जैसे अलार्म आ रहा आपका, जैसे कोई भी अलार्म आ रहा है, जैसे आपको दिखाता हूं, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ एक अलार्म आ रहा, बैक सेफ्टी गेट ओपन, आपको अलार्म मिलेगा बैक सेफ्टी गेट ओपन का, आपको दिख रहा होगा बाकायदा यहाँ पे। तो अब क्या है, हमने सेफ्टी गेट बंद कर दिया, लेकिन अभी हमने अलार्म नहीं बंद किया था। तो इस रीसेट बटन पे वापस आते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो रीसेट बटन है इसको इस ये ब्लिंक कर रहा है, जैसे ही हमने इसको प्रेस किया ये बंद हो गया। क्यों? क्योंकि हमने वहां पे जो है उसको बंद कर दिया था, अलार्म को बंद कर दिया था। तो अब जो रियर सेफ्टी गेट का अलार्म था वो बंद हो गया। ध्यान रखिए ये जो पोर्शन है यहाँ पे आप देख रहे हो, ये लाइट का पोर्शन है, ये अलार्म को बताएगा। ये मतलब जैसे कि आप एम्बुलेंस वगैरह में देखते हो ऊपर जो सायरन होता है, तो इसी तरीके से ये आपके अलार्म को बताया। काफ़ी अच्छा फंक्शन तैयार किया गया टावर लाइट की तरीके से, ताकि आपको तुरंत पता चल सके कि कोई अलार्म आया। तो दोस्तों ये एक लास्ट की है जिसको आप देख लीजिए, इमरजेंसी की कहते हैं। जैसे कोई इमरजेंसी की चीज़ आ जाए तो आप इसको तुरंत बंद कर सकते हैं यहाँ से। तो ये इसको बस ऐसे सिंपली ऐसे प्रेस करना होगा और ये बंद हो जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप समझ गए होंगे, BEGINERS के लिए ये स्टार्टिंग था। इसके बाद एक एक पेजेस और चलेंगे और सीखेंगे। तो ये वीडियो जो थी वो फ्यूटेक INJECTION MOLDING MACHINE पे हमने बनाई। तो रिक्वेस्ट है वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा PLASTOTECH the world of plastic से, क्योंकि इस पे हम भी उतनी मेहनत करते हैं आपके लिए कंटेंट लाने के लिए। तो एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। और आगे फर्दर हम सारे पेजेस को डिटेल में सीखेंगे और समझेंगे क्या-क्या चीज़ें होती हैं इसके अंदर। तो दोस्तों चलता हूँ, मिलूंगा अगली वीडियो में कुछ नया कंटेंट लेके। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।